Welcome to Quickmind Techniques. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेटवर्क थ्योरी के बारे में और नेटवर्क थ्योरी में हम देखेंगे बेसिक सर्किट्स। तो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से। हमें फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है the internal resistance of an ideal current source is. तो हम क्या करेंगे, इसका आंसर देखने से पहले हम कुछ इसका सर्किट देखते हैं। जैसे हमें इंटरनल रेजिस्टेंस जो आइडियल करंट सोर्स का चाहिए, अगर आप देखोगे तो ये इनफाइनाइट चाहिए, तो ये रेजिस्टेंस हम कभी भी पैरेलल में कनेक्ट करते हैं जो करंट सोर्स का होता है, ठीक है। यहाँ पे हमने दिखाया है, तो ये आइडियली उन्होंने पूछा है, तो आइडियली ये इनफाइनाइट चाहिए, पर एक्चुअली ये इनफाइनाइट नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ उसका रेजिस्टेंस होता ही है, ठीक है। तो फिर हमारा जो आंसर आता है ये आता है डी वन की हमें उसका रेजिस्टेंस इनफाइनाइट चाहिए। अगर इनफाइनाइट नहीं हुआ तो क्या होता है, हम थोड़ा इसके बारे में जानेंगे। देखो अभी यहाँ से करंट जो फ्लो होगा, अगर ये इनफाइनाइट होगा तो यहाँ पे करंट फ्लो ही नहीं होगा, तो करंट डायरेक्टली कहाँ पे जाएगा, आउटवर्ड मतलब लोड के तरफ जाएगा। पर अगर इसमें अगर ये इनफाइनाइट नहीं है तो करंट कुछ यहाँ पे भी फ्लो के उसका कुछ ड्रॉप हो जाएगा, इसलिए हमें ये रेजिस्टेंस है ये इनफाइनाइट चाहिए आइडियल करंट सोर्स के लिए, मतलब अगर हम आइडियली सोचते हैं तो। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमें यहाँ पे दिया है for the circuit shown below what is the voltage across the current source I. ये जो करंट सोर्स हमें आई दिया है इसके अक्रॉस हमें वोल्टेज निकालना है। ये वोल्टेज निकालने से पहले हम आर इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं। जैसे हमने ये डायग्राम में देखा कि हमें पहले ये आर इक्विवेलेंट निकालना है। आर इक्विवेलेंट निकालने के बाद हमें तो हमें रेजिस्टेंस मिलेगा। आर रेजिस्टेंस मिलने के बाद तो हम फार्मूला यूज़ करेंगे V is equals to I into R. तो हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। जैसे मैं पहले आर इक्विवेलेंट निकालता हूँ, यहाँ पे है R equivalent is equals to, पहले मैं क्या करता हूँ ये पैरेलल कॉम्बिनेशन ले लेता हूँ, ये three multiply six upon three plus six, ठीक है, ये होगा सिक्स थ्री ज़ा एटीन और ये नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, ये मिला मुझे आर इक्विवेलेंट। यहाँ पे मैं लिखता हूँ R equivalent is equals to two, पर ये टोटल नहीं मिला है, सिर्फ पैरेलल कॉम्बिनेशन का है, इसमें ये वन ऐड करना पड़ेगा, तो ये plus one is equals to ये थ्री ओम, ये पूरा आर इक्विवेलेंट मुझे मिला, ठीक है। तो मुझे वोल्टेज निकालना है इसके अक्रॉस, तो मेरे पास जो फॉर्मूला है V is equal to I S equals to R equivalent, ठीक है। तो मैं I S दिया हुआ है, ये सोर्स करंट है, I S है टू और आर इक्विवेलेंट दिया है थ्री और ये थ्री टू ज़ा सिक्स वोल्ट, ये हमें आंसर मिला है। ऑप्शन में ये दिया है ऑप्शन नंबर डी। तो हम नेक्स्ट देखते हैं।
What will be the value of current in ampere through the 50 ohm resistor of the given circuit diagram. यहाँ से हमें क्या पूछा है, वैल्यू ऑफ करंट हमें निकालना है थ्रू 50 ओम से जो यहाँ पे दिया है। जिससे मैं पहले डायग्राम देखता हूँ फिर हम बात करेंगे। देखो यहाँ पे मैंने डायग्राम में दिया है, ये 100 वोल्ट है, ये 100 ओम और ये 50 ओम से हमें क्या निकालना है, करंट निकालना है। तो हम यहाँ पे देखेंगे, जिसे अगर मुझे यहाँ पे कितना वोल्टेज फ्लो हो रहा है ये अगर मिला तो मुझे करंट आराम से मिल जाएगा, क्योंकि मैं क्या यूज़ करूँगा, I is equals to V upon R. जैसे देखो मैं स्टार्ट करता हूँ, ये अभी दो पैरेलल कॉम्बिनेशन है और हमें ये मालूम है कि पैरेलल में वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट होता है, तो यहाँ पे 100 वोल्ट ही हमें मिलेगा और यहाँ पे भी 100 वोल्ट ही हमें मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मुझे ये मिला तो मैं यूज़ करता हूँ I is equals to V upon R, मैंने ये यूज़ किया, ठीक है। वोल्टेज मैंने कहा यहाँ पे 100 वोल्ट यहाँ से फ्लो हो रहा है और रेजिस्टेंस हमें दिया है 50, तो हमें करंट कितना फ्लो हो रहा है यहाँ से ये मिलेगा, तो 50 वन ज़ा फिफ्टी और ये फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड, मतलब करंट जो फ्लो हो रहा है ये है 2 एम्पियर, क्योंकि हमें वोल्टेज यहाँ से कितना अक्रॉस से ये मिल चुका है, तो इसलिए मैं I is equals to two ampere ये लिखता हूँ। और ऑप्शन में मुझे यहाँ पे है ऑप्शन नंबर सी, तो मैं नेक्स्ट देखता हूँ। Determine the voltage in V across 40 ohm resistor for the given circuit diagram. तो मुझे यहाँ पे डिटरमाइन करना है वोल्टेज अक्रॉस ये है 40 ओम। तो इसके लिए अभी मैं क्या करूँगा, मुझे ये सर्किट डायग्राम पूरा मिला है, तो मुझे सिर्फ यहाँ से कितना फ्लो हो रहा है वोल्टेज वो देखना है। तो इसके लिए फिर मैं पहले क्या करूँगा, जैसे मैंने ये सर्किट डायग्राम ले लिया है, सेम यही है, मैंने सिर्फ इसको ये सीरीज़ में, ये भी सीरीज़ में ही है और ये भी सीरीज़ में है, सिर्फ मैंने इसको थोड़ा सा क्या किया है, एक लाइन में एडजस्ट कर लिया है, ठीक है। तो अभी इसके अक्रॉस ये वोल्टेज यहाँ पे इन्होंने दिया है V one, V two, V three और वी फोर। हमें निकालना है 40 ओम के अक्रॉस, मतलब हमें निकालना है वी थ्री के अक्रॉस। तो इसे निकालने से पहले मैं क्या करता हूँ, इसमें मैं पहले इसके एडिशन कर लेता हूँ, तो एडिशन हमें काम आएगी। तो ये जो, जो रेजिस्टेंस है इसके लिए मैं अभी यहाँ पे लिखता हूँ ये टोटल रेजिस्टेंस, या तो आप उसको आर इक्विवेलेंट भी लिख सकते हो। ये 20, 30 और ये 40, 70 और 10, 80। जैसे मैं यहाँ पे one by one twenty plus ten plus forty plus ten, यहाँ पे हमें ये मिलेगा। देखो ये 20, 30 और ये 40, 40, ये हुआ 80 ओम, ये टोटल रेजिस्टेंस है, ठीक है। हमें ये टोटल रेजिस्टेंस मिला तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, करंट निकाल लेता हूँ, I equals to V upon R. तो यहाँ पे वोल्टेज है 60 और ये जो टोटल रेजिस्टेंस ये मिला 80, ये ज़ीरो और ये ज़ीरो कैंसल, ये टू थ्री ज़ा सिक्स और ये टू फोर ज़ा एट, ये मुझे करंट यहाँ पे मिला। मैं इसको अभी पॉइंट में नहीं कैलकुलेट करता, मैं इसको ऐसे ही रहने देता। ये है इस सर्किट में से करंट जो फ्लो हो रहा है ये। अभी ये सर्किट जो है ये सीरीज में है, मतलब सभी यहाँ से जो सेम करंट फ्लो होगा। तो मुझे निकालना है अभी 40 ओम से, तो मैं अभी ये पे क्या करता हूँ, तो मुझे वोल्टेज निकालना है तो मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे V is equals to I R, ये फिर से ओम्स लॉ। तो आई जो मुझे मिला यहाँ पे थ्री अपॉन फोर, रेजिस्टेंस कौन सा है यहाँ पे है 40, तो ये फोर वन द फोर और ये फोर टेन द फोर्टी, तो यहाँ पे थ्री इंटू टेन यहाँ पे मुझे वोल्टेज मिलेगा V is equals to thirty volt. ये हमें हमारा फाइनल आंसर मिलेगा। अभी मैं नेक्स्ट देखता हूँ, यहाँ पे दिया है what will be the value of current in ampere through four ohm resistance for the given circuit diagram. अभी यहाँ पे 4 ओम ये रेजिस्टेंस है, जैसे मैं नया डायग्राम लेता हूँ इसमें से हमें समझ में आएगा। जैसे ये सेम है यहाँ पे, ये सिर्फ मैंने क्या किया है यहाँ पे दो चेंजेस है। यहाँ से जो करंट फ्लो हो रहा है हमें पहले ये मेजर करना है, और जो ये जो वोल्टेज सोर्स है मैंने इसको करंट सोर्स में कर लिया है, कन्वर्ट कर लिया है। तो यहाँ पे पूरा करंट सोर्स ही डायग्राम में मुझे मिलेगा। तो करंट सोर्स करने के बाद फिर से मैंने क्या है, जैसे मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ, देखो यहाँ पे ये सॉल्व करने के बाद मैंने क्या किया अभी ये 20 और ये मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मुझे करंट सोर्स में कन्वर्ट करना है, I is equals to V upon R, ये 20 मिला और ये 3 मैंने इसको डिवाइड कर लिया, तो ट्वेंटी अपॉन थ्री मुझे यहाँ पे मिला। मैंने पॉइंट में आंसर नहीं निकाला है, ट्वेंटी अपॉन थ्री मैंने यहाँ पे लिख दिया है। पर अभी जो ये रेजिस्टेंस 3 ओम है ये सीरीज में ये कभी भी पैरेलल में आ जाएगा, मतलब अभी ये या तो मुझे ये क्या कैसे मिलेगा, यहाँ पे मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, ये मुझे यहाँ पे ये सपोज ये रेजिस्टेंस है और ये मुझे यहाँ पे ऐसा मिला, तो ये अभी यहाँ से निकल गया तो यहाँ 3 यहाँ पे आएगा, तो 3 मल्टीप्लाई मतलब मुझे ये कहना है कि ये 3 और 6 का पैरेलल कॉम्बिनेशन हो चुका है यहाँ पे। तो अगर आप इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन या तो आर इक्विवेलेंट निकालोगे तो आपको ये 3 into six upon three plus six, अब इसका इक्विवेलेंट निकालोगे तो आपको ये यहाँ पे मिलेगा 2 ओम। तो मैंने डायरेक्टली क्या किया, यहाँ पे 2 ओम ले लिया है, तो ये सर्किट यहाँ से निकल चुका है और 2 ओम यहाँ पे मैंने प्लेस कर दिया है। तो 4 ओम वैसे ही सेम एज इट इज़ है और ये 6 ओम है, 20 एम्पियर यहाँ पे है। तो हमें इसमें से करंट निकालना है, पर ये सब निकालने से पहले हमें दो ये नोड है इससे एनालिसिस करके हमें उसका इक्वेशन निकालना है। तो जैसे मैं अभी फर्स्ट इक्वेशन से स्टार्ट करता हूँ, जो हमें क्या करता है, जो मैं अभी ये फर्स्ट नोड से स्टार्ट करता हूँ। तो देखो अभी।
मैं यहाँ पे क्या लेता हूँ अभी ट्वेंटी अपॉन थ्री ये वोल्टेज मैंने लिया है, ये ट्वेंटी अपॉन थ्री, ठीक है। ये फ्लो हो रहा है नोड के पास, मतलब इनसाइड फ्लो हो रहा है, तो मैंने ये पॉजिटिव लिया। जो आउटसाइड जा रहा है, जा रहा है ये डायरेक्शन जो आउटसाइड है उसको हम नेगेटिव लेंगे। तो ये ट्वेंटी अपॉन थ्री इनसाइड है तो मैंने ट्वेंटी अपॉन थ्री ले लिया। अभी ये वी वन में लेता हूँ, वी वन ये यहाँ पे बाहर जा रहा है तो मैंने यहाँ पे ये माइनस ले लिया और ये V one upon divide two यहाँ पे ले लिया। फिर से ये बाहर जा रहा है, मैंने ये माइनस ले लिया। ये वी वन से वी टू तक जा रहा है तो ये V one minus V two, फिर रेजिस्टेंस कितना है हम वो देखेंगे, रेजिस्टेंस है फोर ओम, ठीक है। तो ये इक्वल्स टू जीरो। हम इसका क्या करेंगे अभी इक्वेशन लिखेंगे। इक्वेशन लिखने के लिए मैं इसका पहले एलसीएम लेता हूँ और ये एलसीएम लेने से मुझे ये मिलेगा ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व अगर हम लेंगे तो ये सब उसको डिवाइड करेगा, तो मैंने यहाँ पे ट्वेल्व ले लिया है, ठीक है। तो एलसीएम आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हो, जैसे फोर वन द फोर, अगर मैंने फोर लिया तो एलसीएम ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा, फिर मैं टू से आपको ट्राई करना है, फोर टू ज़ा एट, एट से फिर टू से टू कैंसिल करेगा, फोर भी कैंसिल करेगा, थ्री फिर से नहीं करेगा, तो मैं करूँगा फिर से फोर इंटू थ्री, ये होगा फिर ट्वेल्व। फिर ये ट्वेल्व जो है ये तीनों नंबर इसको डिवाइड करेंगे, तो इसलिए ट्वेल्व हमारा एलसीएम है। यहाँ पे मैं अभी ट्वेल्व मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करता हूँ, मतलब जब हम इसको एलसीएम लिखते हैं तो हम डायरेक्टली सब डिनोमिनेटर ट्वेल्व लिख लेते हैं और न्यूमिनेटर भी ट्वेल्व लिख लेते हैं, पर मैं अभी डायरेक्टली लिखता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे अगर ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना स्टार्ट किया तो ये थ्री और ये थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ट्वेंटी इंटू फोर यहाँ पे एटी, मैं थोड़ा डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ठीक है। माइनस यहाँ पे भी ट्वेल्व आएगा, टू वन ज़ा टू और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे मुझे मिलेगा माइनस सिक्स वी वन। यहाँ पे जो मिलेगा मुझे फिर से ये फोर और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ये माइनस थ्री वन, ठीक है। और ये माइनस अंदर में, ये माइनस अंदर में इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मुझे ये प्लस मिलेगा, पर ये थ्री वी टू, ठीक है, ये फोर, ये सब ने हमें उसको डिवाइड कर लिया। फिर हमें ये जो नीचे मिलेगा ये ट्वेल्व इक्वल्स टू जीरो। बाद में मुझे फिर मैं सिर्फ ये इक्वेशन हमें चाहिए वो लेता हूँ, eighty minus six V one minus three V one plus three V two, ठीक है, ये हमें मिला। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये इक्वल्स टू जीरो, पहले फिर मैं ये थ्री वन और ये सबको कैलकुलेट कर लेता हूँ, मतलब वी वन वी वन और वी टू, तो ये मुझे मिलेगा एटी, ये सिक्स और ये three minus nine V one plus three V two equals to zero. तो अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो वैल्यू है वी वन और वी टू के, मैं ये राइट हैंड साइड में इक्वल टू के राइट हैंड साइड में लेके जाऊँगा, तो मुझे यहाँ पे मिलेगा नाइन वी वन माइनस, क्योंकि ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा और ये प्लस है तो माइनस होगा, three V two equals to eighty. मुझे ये पहले इक्वेशन यहाँ पे मिला, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे सेकेंड इक्वेशन फाइंड आउट करता हूँ। सेकेंड इक्वेशन मुझे क्या मिलेगा, जैसे मैं अभी पहले ये देखता हूँ, यहाँ पे मुझे ट्वेंटी, सेकेंड इक्वेशन में मुझे ये, ये मिलेगा ट्वेंटी।
ठीक है, यहाँ पे फ्लो हो रहा है, मतलब यहाँ पे देखेंगे हम ये नोड की तरफ, ये हम सेकेंड नोड देख रहे हैं, तो ये इनसाइड जा रहा है इसलिए मैंने प्लस लिया, ये आउटसाइड फ्लो होगा इसलिए ये है माइनस वी टू अपॉन ये कितना लेना पड़ेगा मुझे सिक्स, फिर से ये कहाँ से कहाँ तक जा रहा है वी टू से वी वन तक, तो मैं यहाँ पे लेता हूँ फिर से आउटवर्ड जा रहा है V two minus V one upon ये कितना यहाँ पे रेजिस्टेंस है फोर ओम इक्वल्स टू जीरो। इसके बाद में मैं अभी क्या करूँगा, यहाँ पे फिर से मुझे एलसीएम लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे सिक्स है तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ ट्वेल्व लेता हूँ। फिर ट्वेल्व लेने के बाद मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ सबको फिर से ट्वेल्व से, और नीचे हम ट्वेल्व ले लेंगे। ये ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर पर एक जीरो है, ये आएगा टू फोर्टी, ये माइनस, और ये फिर से ट्वेल्व किया तो सिक्स टू द ट्वेल्व, यहाँ पे मिलेगा मुझे माइनस टू वी टू, यहाँ पे फोर और ट्वेल्व फोर थ्री द ट्वेल्व, ये माइनस थ्री वी टू और ये माइनस अंदर फिर से मल्टीप्लाई होगा, ये plus three V one equals to zero. ठीक है, बाद में अभी मैं क्या करता हूँ फिर से सबको कैलकुलेट कर लेता हूँ। फिर से ये आ गया टू फोर्टी और यहाँ पे वी वन एक ही है प्लस थ्री वी वन, बाद में थ्री और two five minus five V two, ठीक है, इक्वल्स टू जीरो। ये टर्म फिर से राइट हैंड साइड में फिर क्या मिलेगा, प्लस का माइनस होगा तो माइनस थ्री वन वी वन, फिर प्लस फाइव वी टू, फिर इक्वल्स टू ये हुआ टू फोर्टी। ठीक है, ये हुआ सेकेंड इक्वेशन। अब ये जो दो इक्वेशन मुझे मिले हैं मैं क्या करता हूँ इसको आगे लिख लेता हूँ नेक्स्ट स्लाइड में, क्योंकि यहाँ पे हमें जगह कम है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, जैसे फर्स्ट इक्वेशन मुझे मिला था नाइन वी वन, फिर बाद में minus three V two equals to eighty, ये हमें फर्स्ट इक्वेशन मिला था। सेकेंड इक्वेशन मुझे मिला था minus three V one plus five V two equals to two forty. ठीक है, हमें ये मिला था सेकेंड इक्वेशन। तो हम क्या करते हैं अभी ये इक्वेशन हमें सॉल्व करना है, तो पहले मैं इसको मल्टीप्लाई बाय थ्री करता हूँ, तो ये इक्वेशन मुझे मिलेगा minus nine V one plus three five ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन वी टू, उसके बाद में यहाँ पे मिलेगा जीरो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ये थ्री टू ज़ा six plus one seven twenty, ये इक्वेशन मुझे मिलेगा। अभी मैं क्या करता हूँ इसको ये दोनों को मैं यहाँ पे कैंसिल आउट करता हूँ, मतलब हम इसमें से वी वन निकाल देंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ये हमारा अलग इक्वेशन है और मैं ये फर्स्ट इक्वेशन यहाँ पे लिखता हूँ nine V one minus three V two equals to eighty. ठीक है, तो मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा अभी ये ऐड करता हूँ मैं, ये ऐड करने के बाद ये कैंसिल, तो और ये ऐड करने के बाद ये फिफ्टीन में से थ्री निकल जाएगा, तो मुझे यह मिलेगा twelve V two equals to, इसको भी ऐड करना है तो मुझे ये मिलेगा एट हंड्रेड एट जीरो, ठीक है, एट और टू टेन और ये वन, यहाँ पे वन आ जाएगा तो seven plus one eight hundred. तो यहाँ पे मिलेगा मुझे V two is equals to eight hundred upon twelve, ये वी टू मुझे यहाँ पे मिला। तो मुझे क्या करना है, अभी वी टू मिला तो वी वन मुझे देखना है। तो वी वन देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, फिर से मैं आगे क्या करता हूँ, अभी ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन नंबर वन में पुट करता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मैं पुट इक्वेशन, यहाँ पे मैं लिखता हूँ इसको थर्ड समझने के लिए, पुट इक्वेशन या तो ये value three into in equation one. तो मुझे अभी यहाँ पे क्या मिलेगा, ये nine V one minus three V two कितना मिलेगा, एट जीरो जीरो अपॉन ये ट्वेल्व। बाद में यहाँ पे क्या है इक्वल्स टू एटी, ये थ्री वन ज़ा थ्री, ये थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ये फोर वन ज़ा फोर, ये फोर टू ज़ा एट, ये कितना मिला मुझे टू हंड्रेड। तो ये इक्वेशन मुझे मिला nine V one minus two hundred equals to eighty, ठीक है। ये टू हंड्रेड इधर चला जाएगा तो मुझे क्या मिलेगा, nine V one equals to two hundred plus eighty, ये टू एटी, फिर वी वन मुझे मिलेगा V one is equals to two eighty upon यहाँ पे कितना है नाइन। ये मुझे एक इक्वेशन मिला, ठीक है, ये एक मिला, यहाँ पे भी एक मिला है, ये ये एक है। तो मुझे अभी इससे करंट निकालना है, तो ये करंट निकालने के लिए मैं क्या लूँगा यहाँ पे I is equals to V one minus V two upon ये पर है फोर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ अभी इक्वल्स टू वी वन है two eighty upon nine minus ये कितना है eight hundred upon twelve upon four, ये जो इक्वेशन है। तो इसमें हम क्या करते हैं, फिर से हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम हम कितना लेंगे, ट्वेल्व और ये नाइन, इसका हम लेंगे एलसीएम थर्टी सिक्स, फिर से ये थर्टी सिक्स से यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा। तो मैं थोड़ा डायरेक्टली लिखता हूँ टू एटी और ये नाइन है, फिर ये होगा फोर मल्टीप्लाई बाय फोर, ये माइनस यहाँ पे फिर से थर्टी सिक्स, ये ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स, फिर यहाँ पे आएगा थ्री डिवाइड बाय यहाँ पे एलसीएम हम लेंगे थर्टी सिक्स और ये मल्टीप्लाई बाय फोर। तो ये कितना मिलेगा हमें टू एटी मल्टीप्लाई फोर, यहाँ पे मैं लिखता हूँ ये हमें मिलेगा वन, जैसे फोर जीरो जीरो जीरो, और फिर आगे मैं कैलकुलेट करता हूँ तो one one two zero minus three eight ज़ा ट्वेंटी फोर, ये टू फोर जीरो जीरो अपॉन ये मुझे मिलेगा थर्टी सिक्स इंटू फोर, ठीक है, इक्वल्स टू, ये इक्वल्स टू फोर में क्या करूँगा, इसको माइनस करके मुझे ये मिलेगा वन टू एट जीरो, ये माइनस में मिलेगा मुझे upon thirty six multiply by four. और अगर इसको अभी कैलकुलेशन के लिए इधर जगह नहीं पर इसको आप कैलकुलेशन करोगे तो इसको आप, आपको ये फाइनल मिलेगा एट पॉइंट एट एट ये एम्पियर, ये आपको करंट यहाँ पे मिलेगा, जो हमारा लास्ट आंसर यहाँ पे रहने वाला है।
ये ऑप्शन में दिया है ये ए वन और इसको अप्रोक्सीमेट करके हमने क्या किया है 8.9 एम्पियर। ठीक है, ये हमारा फाइनल आंसर रहेगा। तो हम नेक्स्ट देखते हैं, हमें यहाँ पे दिया है determine the value of current in ampere through the load resistance of the given circuit. तो ये सर्किट दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से हमें फिर से ये करंट निकालना है। जिसे ये डायग्राम है तो मैं यहाँ पे देखता हूँ, जैसे ये डायग्राम है, डायग्राम में हमें क्या किया है, जैसे मैंने सेम निकाला है, सिर्फ मुझे यहाँ से करंट निकालना है, यहाँ पे भी दिखा है वो। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे नोड लिया है मैंने, ये ए वन ये नोड है, तो हमें नोड लिया है, नोड लेने से हमें ये थोड़ा सा इजी होगा। तो मैं क्या करता हूँ, अभी यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ये टू यहाँ से जो करंट फ्लो रहा है, तो मैं टू से स्टार्ट किया, ये टू, ठीक है, इस तरफ फ्लो रहा है इसलिए मैंने प्लस लिया, इनवर्ट फ्लो रहा है, यहाँ पे माइनस, ये एक नोड है वी ए और इसके अंदर मतलब बीच में रेजिस्टेंस है ये फोर ओम, मैंने फर्स्ट लिख लिया। फिर से ये भी अभी यहाँ से मैं क्या करूँगा, इससे स्टार्ट करूँगा, ये यहाँ पर फ्लो हो रहा है मतलब इनवर्ट, इसलिए मैंने ये पॉजिटिव ले लिया। ये फोर से फ्लो हो रहा है कहाँ तक, माइनस वी ए तक फ्लो हो रहा है, इसके अंदर जो रेजिस्टेंस है ये टू ओम है। फिर से सेम मैंने वही किया, वैसे यहाँ पे ये डायरेक्शन दिखाई, इसलिए मुझे यहाँ पे प्लस मिला। ये फ्लो हो रहा है एट से कहाँ तक जाएगा, ये वी ए तक जाएगा, इसमें जो रेजिस्टेंस जो है ये, ये कितना है, सिक्स है। फिर लास्ट में बचा है ये आर एल ए, तो इसमें से जो ये यहाँ पे दिखा है हमें डायरेक्शन, ये यहाँ से फ्लो हो रहा है, तो ये आउटवर्ड जा रहा है, तो मैंने यहाँ नेगेटिव लिया, कहाँ से कहाँ तक फ्लो हो रहा है, वी ए से फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो ये ग्राउंड तक है इसलिए जीरो लेते हैं, पर इसके जो इसके जो डिनोमिनेटर में जो रेजिस्टेंस है ये है टेन ओम। फिर से हम अभी इस सब का क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। एलसीएम फिर ये आ, कितना लेना पड़ेगा कि ये सब डिवाइड हो गए, हम सिक्सटी लेंगे, टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, यहाँ पे two thirty, two multiply thirty sixty और ये, ये फोर इंटू फिफ्टीन सिक्सटी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिक्सटी लिया मैंने, तो सिक्सटीन लेने के बाद यहाँ पे मुझे मिला फिफ्टीन, डायरेक्टली लिया मैंने फिफ्टीन, ये टू माइनस वी ए, ये मल्टीप्लाई अपॉन ये क्या हुआ, फोर से हमें यहाँ पे सिक्सटी था तो फोर से फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, इसलिए यहाँ पे फिफ्टीन आया, प्लस यहाँ पे कितना आएगा, थर्टी आएगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ थर्टी फोर माइनस वी ए, ये मिला मुझे। फिर से प्लस ये कितना आएगा, सिक्सटी टेन ज़ा, ये टेन, ये एट, ये माइनस वी ए, बाद में फिर से ये ten minus six V A, ten six ज़ा सिक्सटी है, सब यहाँ पे सिक्सटी मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया। तो फिर नीचे मुझे क्या मिलेगा, जो एल सी एम मिलेगा, यहाँ पे मैंने लिया था, ये लिया था सिक्सटी, ये इक्वल्स टू जीरो। फिर अगर मैं अभी ये सबको क्या करता हूँ, मल्टीप्लाई करता हूँ अंदर, फिफ्टीन इंटू टू यहाँ पे थर्टी, यहाँ पे माइनस फिफ्टीन वी ए।
ठीक है, प्लस थर्टी इंटू फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ये twenty, one twenty minus thirty V A, फिर प्लस ये टेन एट ज़ा एटी माइनस टेन वी ए, यहाँ पे टेन वी ए लिख लिया मैंने, और माइनस सिक्स वी ए ये इक्वल्स टू ज़ीरो। अभी जो नंबर से एक साइड में कर लेंगे और जो ये वी ए है जो है ये एक साइड में कर लेंगे, जिससे ये थर्टी इंटू वन ट्वेंटी ये मिले हमें वन फिफ्टी, वन फिफ्टी और आगे है ये एटी है, तो हम ये सब मिला के हमें कितना मिलता है टू थर्टी, ठीक है। फिर बाद में मैं क्या करता हूँ ये माइनस, फिर अभी ये देखता हूँ ये फिफ्टीन और ये थर्टी, ये फोर्टी फाइव, ये एक फिफ्टी फाइव और ये सिक्स, ये सिक्सटी वन, ये sixty one V A equals to zero. तो ये मैं लेके जाऊँगा राइट हैंड साइड में, तो ये मुझे मिलेगा two thirty equals to sixty one V A. फिर मुझे मिलता है वी ए की value V A is equals to two thirty upon sixty one, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, मैं पहले वी ए निकाल लेता हूँ। वी ए कितना मिलेगा यहाँ पे, वी ए ए हमें मिला थ्री पॉइंट सेवन सेवन, ये आपको डिवाइड करने के बाद मिलेगा। पर हमें क्या निकालना है, यहाँ से कितना करंट फ्लो हो रहा है वो देखना है। तो करंट यहाँ से जो फ्लो हो रहा है ये आई इज इक्वल्स टू ये वी ए फ्लो होगा यहाँ से, इसलिए मैं वी ए यहाँ से जो फ्लो होगा यहाँ पे दिखाई ये फ्लो होगा ये वी ए, तो वी ए अपॉन ये कितना है आर एल, तो वी ए कितना है थ्री पॉइंट सेवन सेवन अपॉन ये है टेन। तो मुझे यहाँ पे कितना मिला, मैं यहाँ पे लिखता हूँ ये मिला zero point three seven seven, मतलब अप्रोक्सीमेट कितना मिलेगा जीरो पॉइंट थ्री एट। ये हमें फाइनल आंसर जो करंट की वैल्यू है ये मिलेगा हमें, ठीक है। यहाँ पे मैं यहाँ पे बॉक्स बना देता हूँ और ये ऑप्शन में मिलेगा हमें ऑप्शन नंबर डी। तो हम नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे क्या दिया है हमें, what will be the peak value in ampere of the current use by washing machine rated at two thirty volt sixteen ampere. तो हमें यहाँ पे निकालना है पीक वैल्यू, और ये जो वैल्यू दी है हमें ये दोनों भी कौन सी वैल्यू है, आर एम एस वैल्यू। तो आर एम एस वैल्यू हमें दी है और पीक वैल्यू निकालने के लिए हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे रूट टू से। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ ये है अभी मैक्सिमम वैल्यू, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ I am या तो आई पीक लिख सकते हो आप, आपको वो निकालना है। तो I R M S multiply by root two. I R M S हमें दिया है ये सिक्सटीन एम्पियर इंटू ये है रूट टू। तो अब इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मिलेगा twenty two point sixty two ampere. ये आपको पीक वैल्यू आपको ये मिलेगी, ये ऑप्शन दिया है ऑप्शन नंबर डी। तो हम नेक्स्ट देखते हैं।
Which of the following wave will have the highest RMS value for equal peak values? अभी इसको देखो, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। मतलब मैंने अगर ये डायग्राम ली तो हमें इसमें से सिर्फ ये बताना है कि आरएमएस वैल्यू और पीक वैल्यू ये दोनों भी सेम होते हैं, ये हमें मिलता है स्क्वायर वेव में, तो हमारा आंसर ये आएगा। पर हम क्या करते हैं, वन बाय वन देखते हैं। जैसे साइन वेव के लिए मैंने देखा तो आरएमएस वैल्यू मुझे मिली 0.707, ये हमें आरएमएस वैल्यू मिली। जिससे एवरेज वैल्यू यहाँ पे मिलती है, average value is equal to 0.637 peak. ठीक है, ये दोनों भी अलग है, आरएमएस वैल्यू अलग है, एवरेज वैल्यू अलग है। पर अगर आप स्क्वायर वैल्यू के लिए देखोगे तो आपको RMS value equal to peak value और एवरेज वैल्यू भी आपको इक्वल मिलती है पीक वैल्यू की। मतलब जो एक पीक वैल्यू वही आरएमएस होती है और एवरेज होती है। जैसे यहाँ पे साइनोसाइडल तो पीक के लिए अलग चेंज हो जाती है और ये वेरी होती है, जैसे ये जीरो से इंक्रीज होके फिर मैक्सिमम होती है तो आरएमएस और एवरेज चेंज हो जाती है। जैसे यहाँ पे एक ही है, एक कांस्टेंट है, तो इसमें इसलिए ये सेम होता है। आप ट्रायंगुलर में भी देखेंगे तो आपको आरएमएस अलग मिलेगा, एवरेज अलग मिलेगा। जो आरएमएस दी है 0.577 और एवरेज वैल्यू दी है 0.5, जैसे ये धीरे धीरे वेरी होती जाती है। ठीक है, तो जो इक्वल हमें मिलती है ये स्क्वायर वेव में मिलती है। तो हम यहाँ पे ऑप्शन में देख देखते हैं तो हमें ये ऑप्शन सी वन हमारा आंसर रहने वाला है। तो हम नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पे दिया है what will be the frequency in hertz of a sinusoidal wave when the time period is 0.05 millisecond. हमें टाइम दिया है, निकालना है फ्रीक्वेंसी, तो F is equals to one upon T हम ये यूज़ कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूला मेरे पास है, तो मैं अभी क्या करता हूँ, इसमें सिर्फ मुझे वैल्यू पुट करनी है। जो टाइम दिया है वन अपॉन यहाँ पे है zero point zero five into ten raise to है ये माइनस थ्री। ठीक है, तो मैं अभी यहाँ पे क्या करता हूँ, जैसे मैं ये डेसिमल आगे ले लेता हूँ। ठीक है, हम ये यहाँ पे कर सकते हैं, ये वन और टू, टू डेसिमल आगे लिया तो मैं यहाँ पे दो यहाँ पे भी डेसिमल आगे ले सकता हूँ। तो मैं ये लेके देखता हूँ, यहाँ पे है ये हंड्रेड, ओके, क्योंकि मैंने दो डेसिमल यहाँ पे लिए, ये ये फिर मुझे मिलेगा five into ten raise to minus three. ये फिर माइनस थ्री में न्यूमरेटर में लेके जाऊँगा तो मैं ये हंड्रेड इंटू ये होगा ten raise to plus three, ये हो जाएगा। और नीचे मुझे जो रहने वाला है ये फाइव, तो ये फाइव वन ज़ा फाइव और ये फाइव टू ज़ा टेन और ये ट्वेंटी। तो फिर मुझे अभी देखो यहाँ पे ये ट्वेंटी और ये टेन रेस टू थ्री, मतलब मैं अभी ये जीरो में लिखता हूँ, ये टेन रेस टू थ्री है थाउजेंड, ये इसलिए थ्री जीरो। तो मुझे फिर ये क्या मिलेगा, ये वन टू थ्री फोर, ये four zero one two three four, twenty into thousand ये हमें मिला। और ये फ्रीक्वेंसी है और ये दिया है हर्ट्ज में, तो ये हमारा फाइनल आंसर रहने वाला है। हम देखते हैं यहाँ पे थ्री जीरो ये ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन नंबर आंसर है सी। तो हम नेक्स्ट देखते हैं।
हमें ये दिया है find the short circuit current with ये V R equals to seven point five and R two is equals to zero point five two. तो यहाँ पे हम ओम्स लॉ यूज़ करेंगे, short circuit current I is equals to V upon R, ये सिंपल हम यूज़ करेंगे। तो हमें यहाँ पे मिलता है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ वी आर हमें जो दिया है ये सेवन पॉइंट फाइव और जो रेजिस्टेंस हमें दिया है ये दिया है जीरो पॉइंट फाइव टू, ठीक है। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे तो डेसिमल पहले हम निकाल लेंगे। यहाँ पे हमें दो डेसिमल मूव करने पड़ेंगे, दो प्लेसेस मूव करने पड़ेंगे। यहाँ पे भी मैं दो मूव करता हूँ, ये मिलेगा मुझे सेवन फिफ्टी और नीचे मुझे मिलेगा फिफ्टी टू, ठीक है। तो ये सब कैलकुलेट करने के बाद मुझे जो आंसर मिलेगा ये मिलेगा फिफ्टीन एम्पियर। ये मुझे शॉर्ट सर्किट करंट मिलेगा फिफ्टीन एम्पियर। तो ये हमारा फाइनल आंसर रहेगा और ये दिया है ऑप्शन में ऑप्शन सी, ठीक है। यहाँ पे हम रुकते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए कंसेप्ट के साथ।